साफ़ सुथरा और वेल ऑर्गेनाइज्ड किचन किसको पसंद नहीं आता है? दिखने में भी सुंदर लगता है और काम करते टाइम भी अंदर से पॉजिटिविटी आती है। किचन अगर अच्छे से ऑर्गेनाइज हो तो हम छोटी सी जगह में भी काफ़ी सारा सामान रख सकते हैं और सारा सामान सही जगह पर रखा हो तो हमें काम करने में भी बहुत आसानी होती है और इससे हमारा काफ़ी समय भी बचता है। तो आज का वीडियो रहने वाला है kitchen organization and makeover पर।
Hi everyone, welcome back to new video. आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूजफुल रहने वाला है आप सबके लिए। अगर आप भी अपने किचन को अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखकर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे आइडियाज़ मिल जाएंगे। आज के इस वीडियो में मैं कुछ kitchen organization tips and ideas आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जिससे आप अपने किचन को और भी ज़्यादा स्पेशियस और वेल ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, जिससे आपका किचन बहुत सुंदर दिखेगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहला ऑर्गेनाइज़र है ये प्लेट स्टैंड। ये हर किचन में ज़रूर होना चाहिए क्योंकि प्लेट को रखने के लिए बहुत कन्वीनियंट रहते हैं और आप इससे काफ़ी सारा स्पेस किचन में सेव कर सकते हैं। और प्लेट्स को इसमें आप एक साथ करके रखें तो इसमें कई सारी छोटी बड़ी साइज़ की प्लेट आ सकती हैं और अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके रखें। काउंटर टॉप पे काफ़ी सारा एक्स्ट्रा स्पेस भी सेव करता है और ये दिखने में भी काफ़ी अच्छी लगती हैं और बहुत कन्वीनियंट रहते हैं। ईजी वॉशेबल हैं, आप इसको कहीं भी उठा के रख सकते हैं। तो ये मुझे बहुत अच्छे लगे अपने kitchen organization में और मैं इसमें प्लेट्स वगैरह ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ। अगर आप चाहें तो इसके अलावा इसमें चॉपिंग बोर्ड वगैरह भी रख सकते हैं जो दिखने में भी अच्छा लगता है। और इन छोटी छोटी चीज़ों को रखने के लिए आपको किचन में एक्स्ट्रा स्पेस की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट kitchen organizer जो मेरे पास है वो है ये कप स्टैंड। ये मैंने अमेज़ोन से लिया था। ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है और आप इसमें 10 से 12 कप एक साथ रख सकते हैं बहुत ही छोटे से स्पेस में। और आप इसे काउंटर टॉप पर रखेंगे ना तो इससे आपका किचन काउंटर टॉप बहुत सुंदर लगता है। और कप और मग तो ऐसी चीज़ें हैं जो किचन में हर समय यूज़ होती हैं और इनको सामने में ही रखा जाए तो ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसलिए कोई एक्स्ट्रा स्पेस ना लेकर आप ये कप स्टैंड रखें और अपने सारे कप्स को इसमें ऑर्गेनाइज करके रखें तो ये काफ़ी सारा एक्स्ट्रा स्पेस बचाएंगे। और कुछ किचन ऑर्गेनाइजर्स मैंने ऑनलाइन मंगाए थे, कुछ मैंने लोकल मार्केट से लिए थे। तो जिन प्रोडक्ट्स का लिंक मेरे पास अवेलेबल है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। अगर आपको पसंद आते हैं तो आप चेकआउट ज़रूर करना। नेक्स्ट जो बहुत ही यूज़फुल ऑर्गेनाइज़र मेरे पास है वो है ये स्टील किचन शेल्फ। इसमें आप हर समय यूज़ होने वाला सामान तो रख ही सकते हैं और साथ ही कुछ डेकोरेशन की चीज़ें रखकर अपना किचन और भी सुंदर बना सकते हैं। आप इसे काउंटर टॉप के किसी भी कॉर्नर में रख दो, ये बहुत ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता है और ज़रूरत का सारा सामान आप इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसमें मैंने कुछ ऐसी चीज़ें स्टोर करके रखी हैं जिनकी मुझे हर समय पे ज़रूरत होती है। दिन में कई बार मुझे वो चीज़ें चाहिए होती हैं तो सामने से उठा के यूज़ करने के लिए काफ़ी आसान रहता है। तो सबसे पहले मैंने चाय पत्ती, चीनी, नमक का डब्बा साथ में रखा है, एक मूसल रखा है अदरक कूटने के लिए, उसके अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची, राई और साथ में दो सिरेमिक पॉट रखे हैं मैंने और एक छोटा सा फ्लावर पॉट भी रख दिया है जिससे और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है।
और एक छोटा सा घी वाला पॉट भी मैंने रख दिया है। तो आप देख सकते हैं ऑर्गेनाइज़र में कितना सारा सामान एक साथ आ गया है और ये कितना सुंदर लग रहा है। तो बहुत सारा सामान आप इसमें स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये डेकोरेशन की तरह भी काम करता है। तो ये तीनों ऑर्गेनाइज़र मैंने काउंटर टॉप कॉर्नर में एक साथ करके रखे हैं, जिससे ये कॉर्नर बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है और छोटे से स्पेस में कितना सारा सामान एक साथ ऑर्गेनाइज हो गया है और दिखने में भी बहुत प्यारा लग रहा है। और इसके बाद भी कुक टॉप पर काफ़ी सारा एरिया खाली है, जिससे मुझे कुकिंग करते टाइम कोई भी दिक्कत नहीं होगी, है ना? सुपर्ब आइडिया। अक्सर किचन टावल जब हम इस तरह से हैंग करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि टावल गिर जाता है और हमें बार बार यही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो इसका एक बेस्ट तरीका ये है कि आप टावल को एक बैंगल के अंदर इस तरह से डालकर बैंगल को हैंग करें, इससे टावल गिरेगा भी नहीं और एक साइड गीला हो जाता है तो आप टावल को दूसरी साइड पलट कर हैंग कर सकते हैं। इससे आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया? इसके बाद मैं कुकटॉप के दूसरे कॉर्नर को ऑर्गेनाइज़ करूँगी। तो यहाँ पर मैं knife set, peel cutter, lighter और ऑयल कंटेनर ऑर्गेनाइज़ करने वाली हूँ, क्योंकि ये सारी चीज़ें भी हमें दिन में कई बार चाहिए होती हैं। तो इनको ऑर्गेनाइज़ करने के लिए मैंने ये छोटा ऑर्गेनाइज़र लिया है। इस तरह के ऑर्गेनाइज़र चाकू, लाइटर, पील कटर रखने के लिए काफ़ी कन्वीनियंट रहते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। इससे काउंटर टॉप पे कोई भी क्लटर इकट्ठा नहीं होगा और हमें किसी भी चीज़ को ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद ऑयल कंटेनर ऑर्गेनाइज़ करने के लिए मैं ये बास्केट ले रही हूँ। सबसे पहले मैं इसमें पेपर बिछा लूँगी, क्योंकि ऑयल कंटेनर के दाग लग जाते हैं और उससे चिकनाई जम जाती है, वो आसानी से साफ़ भी नहीं होता है। तो इसीलिए बेस्ट तरीका यही है कि पेपर बिछा लो और बीच बीच में पेपर चेंज करते रहो, इससे बास्केट भी गंदा नहीं होगा। तो बस सारी चीज़ों को मैंने एक साथ एक बास्केट में करके रख दिया है और किचन का दूसरा कॉर्नर भी अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गया है। इसके अलावा कुकटॉप कॉर्नर में मैंने कुछ इस तरह से वॉल हुक्स लगाए हैं। इसमें हम कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैंग करके रख सकते हैं जिनकी हमें अक्सर ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि मैंने यहाँ पर सीज़र हैंग की है, इसके अलावा छन्नी और ये छोटा सा ग्रेटर हैंग किया है। ये चीज़ें हमें दिन भर में कई बार चाहिए होती हैं, तो इसीलिए मैंने इनको फ्रंट में हैंग किया हुआ है, जिससे मेरा काम काफ़ी आसान हो जाता है। तो दूसरा कॉर्नर भी ऑर्गेनाइज हो चुका है। इसमें मैंने हर समय यूज़ होने वाला सामान रखा है और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं रखा है, क्योंकि यहाँ पर मैंने मिक्सर ग्राइंडर यूज़ करने के लिए स्पेस खाली रखा हुआ है, जिससे मुझे काम करते टाइम इनफ स्पेस मिल सके। काउंटर टॉप पर इसके अलावा मैं कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं रखती हूँ और कोशिश करती हूँ कि कुक टॉप खाली रहे, जिससे मुझे कुकिंग करना आसान हो जाए। किचन कैबिनेट्स के ऊपर जब हम पेपर बिछा कर रखते हैं तो कुछ टाइम बाद वो इस तरह से मुड़ जाते हैं, जो दिखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और फिर हमें वो चेंज करने पड़ते हैं। तो इस तरह के कैबिनेट्स में जब मैं पेपर बिछाती हूँ तो मैं इसको अंदर से डबल साइडेड टेप से फिक्स कर देती हूँ, जिससे पेपर बिल्कुल भी नहीं मुड़ेगा और बार-बार आपको पेपर चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
आप चाहें तो न्यूज़पेपर या प्लेन पेपर की जगह एंटी स्लिप मैट का भी यूज़ कर सकते हैं, जो काफ़ी कन्वीनियंट रहते हैं और रीयूजेबल होते हैं। इससे हमारी कैबिनेट गंदी भी नहीं होती और बीच-बीच में हम उसे चेंज करके साफ़ कर सकते हैं। कंटेनर ऑर्गेनाइज करते टाइम एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि बड़े साइज़ के जो डब्बे हैं उनको आप पीछे की तरफ रखें और छोटे साइज़ वाले आगे की तरफ, जिससे हमें सारी चीज़ें आसानी से विजिबल रहती हैं और रेगुलर टाइम पीरियड में हम उसको यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम डब्बे आसानी से निकाल भी सकते हैं और इससे डब्बों के गिरने या टूटने का डर भी नहीं होता है। और इस तरह से हम सेम साइज़ के और सेम कलर के कंटेनर एक साथ करके रखेंगे तो ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं और कैबिनेट हमारी वेल ऑर्गेनाइज्ड लगती है। हम में से कई लोगों की आदत होती है कि खुले हुए फूड पैकेट्स को हम कैबिनेट के अंदर या किचन में कहीं पर भी रख देते हैं। इससे किचन में क्लटर तो इकट्ठा होता ही है, इसके अलावा हम कई बार इस तरह से खाने पीने की चीज़ों को रख कर भूल जाते हैं। इससे वो ख़राब भी हो जाती हैं और उनकी जगह पर हम नया पैकेट खोल लेते हैं। तो इस तरह के फूड पैकेट्स को स्टोर करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप इस तरह से एक बड़े साइज़ का कंटेनर ले लें और जितने भी खुले हुए फूड पैकेट्स हैं या छोटा-मोटा एक्स्ट्रा सामान है आप उसे इस कंटेनर में एक साथ क्लिप लगाकर स्टोर कर सकते हैं। इससे कोई भी सामान वेस्ट नहीं होगा और साथ ही किचन भी एकदम वेल ऑर्गेनाइज रहेगा, कोई क्लटर इकट्ठा नहीं होगा। और जब भी आपको कोई नया पैकेट खोलना हो तो उससे पहले आप ये कंटेनर खोलकर एक बार चेक कर लें। इस तरह से कोई भी खाने पीने का सामान आपका ख़राब नहीं होगा। किचन में छोटा मोटा एक्स्ट्रा सामान ऑर्गेनाइज़ करने के लिए मैं इस तरह के छोटे साइज़ के ऑर्गेनाइज़र्स का यूज़ करती हूँ। ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किए थे। इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट रहते हैं। इनको आप कहीं पर भी लगा सकते हैं, वॉल पर, टाइल्स पर, कैबिनेट्स पर या फ्रिज पर, और उसमें काफ़ी सारा छोटा मोटा ज़रूरत का सामान ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं और ये दिखने में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं। और इनकी एक ख़ास बात और है कि इनको चिपकाने के लिए हमें वॉल में ड्रिल करने की या कील की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इनके साथ ये स्टिकर्स आते हैं और इनको स्टिकर के साथ बहुत ही आसानी से हम कहीं पर भी चिपका सकते हैं। और आप चाहें तो स्टिकर निकाल कर इनको दूसरी जगह पर रीयूज़ भी कर सकते हैं। तो एक ऑर्गेनाइज़र मैंने किचन सिंक के पास लगाया है और इसमें किचन यूटिलिटी से रिलेटेड सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके रखी हैं और इससे किचन सिंक भी अच्छे से ऑर्गेनाइज रहती है और कोई भी क्लटर इकट्ठा नहीं होता है और ये दिखने में भी अच्छा लगता है। दूसरा ऑर्गेनाइज़र मैं फ्रिज के साइड में लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें रखने के लिए स्पेस चाहिए, जैसे कि मैं यहाँ पर kitchen napkins, towel, kitchen diary organise करके रखती हूँ। इनकी मुझे दिन में कई बार ज़रूरत पड़ती है, तो इसलिए ये चीज़ें यहाँ पर रखकर काफ़ी कन्वीनियंट रहती हैं और यूज़ करने में भी बहुत आसानी होती है। और मुझे पता है कि आप लोगों को भी ये ऑर्गेनाइज़र काफ़ी पसंद आए होंगे। ये हर किचन में ज़रूर होने चाहिए। इनको किचन में रखने से ये काफ़ी सारा एक्स्ट्रा स्पेस सेव कर सकते हैं।
हम सब पूरी कोशिश करते हैं कि हमारा किचन अच्छे से ऑर्गेनाइज रहे और सुंदर दिखे, बट जब सब्जियों के साथ इस तरह के खाली पॉलीथीन या ग्रॉसरी बैग्स आते हैं तो हमारी हैबिट होती है कि हम इनको ऐसे ही मोड़कर कहीं पर भी रख देते हैं, क्योंकि इनकी कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाती है, बट ये दिखने में बहुत ख़राब लगते हैं। तो इस तरह के पॉलीथीन या खाली ग्रॉसरी बैग्स को आप अच्छे से फोल्ड करके एक साथ रख सकते हैं, इससे आपकी किचन मैसी भी नहीं लगेगी। तो मैं इस तरह के बैग्स को हमेशा फोल्ड करके रखती हूँ और इसको स्टोर करने के लिए मैंने किचन कैबिनेट के डोर पर इस तरह से वॉल हुक चिपका दिया है और मैं इसमें ये ऑर्गेनाइज़र बैग हैंग कर दूँगी और सारे पॉली बैग्स और ग्रोसरी बैग मैं इसमें स्टोर करके रख देती हूँ। तो इन छोटे छोटे आइडियाज़ से आप अपने किचन को साफ़ सुथरा करके रख सकते हैं और कैबिनेट डोर पर आप इस तरह से वॉल हुक्स चिपका कर इस एरिया को काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक वॉल हुक और चिपका दिया है और मैं इसमें टिफ़िन बैग हैंग करके रखती हूँ। और इस तरह से आप अपने किचन का काफ़ी सारा एक्स्ट्रा स्पेस सेव कर सकते हैं और किचन आपकी बिल्कुल भी मैसी नहीं लगेगी, एकदम परफेक्टली ऑर्गेनाइज रहेगी। अगर आपकी किचन छोटी है या फिर आपके किचन में इतना सामान है कि आपको वो सब ऑर्गेनाइज़ करने के लिए एक्स्ट्रा स्पेस नहीं मिल रहा है, तो आपके पास सबसे अच्छा ऑप्शन ये है कि आप इस तरह के Under Shelf Basket का यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी कन्वीनियंट रहते हैं, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में आपको मिल जाएंगे ये। इनकी खास बात ये है कि ये बहुत लाइट वेटेड हैं और हैंडी होते हैं। इसको फिट करने के लिए इसमें ये ग्रिप दी हुई है जिससे आप इसे इजीली शेल्फ के ड्रॉर पर हैंग कर सकते हैं। ये आपकी किचन को बहुत ही क्लासी लुक देते हैं और साथ ही देते हैं स्टोरेज के लिए खूब सारा स्पेस। इसमें आप अपनी क्रॉकरी भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं या फिर हर समय यूज़ होने वाली ज़रूरत की चीज़ें। तो एक शेल्फ पर मैंने ये ग्लासवेयर रखे हैं, इससे किचन का लुक काफ़ी अच्छा आता है। और दूसरे शेल्फ पर मैं ये स्पाइस बॉक्स रख रही हूँ क्योंकि इसकी हर टाइम ज़रूरत पड़ती है, इसलिए ये मैंने कुक टॉप के जस्ट सामने में रखा है ताकि कुकिंग करते टाइम मैं झट से मसाला बॉक्स उठा सकूँ। और इसके अलावा मैंने आटे का ये बर्तन रखा है जो रोटी बनाने टाइम मुझे चाहिए होता है। और साथ ही मैंने ये कोस्टर रखे हैं और इसके अलावा भी इसमें काफ़ी सारा स्पेस बचा है, इसे मैं कुछ और चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके यूटिलाइज़ कर सकती हूँ। और इन ऑर्गेनाइज़र्स को लेने के बाद मुझे किचन में काफ़ी सारा स्पेस मिल गया है सामान ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि शेल्फ पर मैंने कितना सारा सामान ऑर्गेनाइज़ किया है। इससे मैंने किचन में काफ़ी एक्स्ट्रा स्पेस भी सेव किया है, जिससे मैं किचन में कई और सारा सामान ऑर्गेनाइज़ करके रख सकती हूँ। तो आप भी इस तरह के छोटे-छोटे आइडियाज़ और ऑर्गेनाइज़र्स के साथ अपने किचन को एकदम परफेक्ट बना सकते हैं और छोटी सी किचन में भी कई सारा सामान रख सकते हैं। और सबसे लास्ट में ये है मेरा पूरा ऑर्गेनाइज्ड किचन, जिसमें मैंने बहुत सारा सामान काफ़ी छोटे-छोटे स्पेस में रखा है। इससे मेरा किचन वेल ऑर्गेनाइज तो दिखता ही है और कुक टॉप पर मैंने बहुत ज़्यादा क्लटर नहीं रखा है, जिससे मुझे कुकिंग के लिए काफ़ी स्पेस मिल जाता है। तो कैसे लगे आपको मेरे ये kitchen organization ideas? और अगर आपको कोई भी ऑर्गेनाइज़र परचेज़ करना है तो उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए हैं, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं।
तो फ़िलहाल आज के वीडियो में इतना ही। कैसे लगे आपको ये kitchen organization tips और आइडियाज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताना। तो चलिए इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और चैनल पे पहली बार आते हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना। आगे भी आपको इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।